भारत में दलहन फसलों का एरिया और उत्पादन बढ़ने की बजाय घट रहा है, जिसकी वजह से दालों का आयात भी खाद्य तेलों के रास्ते पर है, यानी बहुत तेजी से import पर खर्च बढ़ रहा है। सरकार MSP और दूसरी व्यवस्थाओं से किसानों को दलहन फसलों की ओर खींचने में नाकाम रही है। नतीजा यह है कि दालों का आयात एक ही साल में डबल हो गया है। साल 2022 से 23 के दौरान 12 महीने में हमने 15,780.56 करोड़ रुपए की दालें दूसरे देशों से मंगवाई थीं। यह बिल इस साल यानी 2023 से 24 में बढ़कर इकतीस हजार इकहत्तर दशमलव छह तीन करोड़ रुपए हो गया है। लेकिन वर्तमान वित्तीय वर्ष में आयात के आंकड़े और डराने वाले हैं। साल 2024 से 25 के अप्रैल महीने में ही भारत ने रिकॉर्ड 3,428.64 करोड़ रुपए की दालों का आयात किया है। अगर आयात की यही रफ्तार रहती है तो वर्तमान साल में भारत को करीब चालीस हजार करोड़ रुपए की दालें दूसरे देशों से मंगानी पड़ेंगी। आयात पर जितनी निर्भरता बढ़ेगी, दालों का दाम भी उतनी ही तेजी से बढ़ने के आसार हैं। Directorate General of Commercial Intelligence and Statistics DGCIS के अनुसार इस साल अप्रैल में भारत ने छह लाख सोलह हजार छह सौ तिरासी मीट्रिक टन दालों का आयात किया है, जिसके लिए तीन हजार चार सौ अट्ठाईस दशमलव छह चार करोड़ रुपए खर्च किए गए हैं, जो अब तक एक महीने में दाल आयात के लिए खर्च की जाने वाली सबसे बड़ी रकम है। पिछले साल यानी 2023 से 24 के अप्रैल महीने में एक लाख अट्ठासी हजार एक सौ उनसठ मीट्रिक टन दालों का आयात किया था और इस पर सिर्फ एक हजार दो सौ अड़तीस दशमलव एक तीन करोड़ रुपए खर्च किए गए थे, यानी पिछले साल के मुकाबले आयात काफ़ी बढ़ गया। इसी तरह 2022 से 23 के अप्रैल महीने में एक लाख छब्बीस हजार सात सौ इकसठ मीट्रिक टन दालों आयात किया गया, जिसके लिए सिर्फ सात सौ पचपन दशमलव एक एक करोड़ रुपए खर्च किए गए थे। इसका मतलब यह है कि भारत में सरकार दलहन फसलों को लेकर आत्मनिर्भर होने का नारा जरूर लगा रही है, लेकिन हकीकत तो यह है कि देश आयात निर्भर बन रहा है। भारत दुनिया का सबसे बड़ा दलहन उत्पादक देश है। विश्व की करीब 25 फीसदी दलहन का उत्पादन अकेले भारत करता है, लेकिन बढ़ती जनसंख्या को देखते हुए जिस रफ्तार से दलहन फसलों की खेती, उत्पादन और उत्पादकता बढ़नी चाहिए, उसमें हम बहुत पीछे हैं। दुनिया की कुल दलहन खपत का 28 फीसदी भारत में ही होता है। उत्पादन और खपत के बीच तीन फीसदी के इस गैप की वजह से ही यहाँ दलहन फसलों का इतना संकट बना हुआ है। बहरहाल, भारत कनाडा, म्यांमार, रूस, ऑस्ट्रेलिया, टर्की, मोजाम्बिक, सूडान और युगांडा आदि से दालों को आयात कर रहा है। उपभोक्ता मामले विभाग के price मॉनिटरिंग डिवीजन के अनुसार 28 जून को चना दाल की अधिकतम कीमत 155, अरहर दाल की 207, उड़द दाल की 190, मूंग दाल की 180 और मसूर दाल की कीमत एक सौ तिहत्तर रुपये प्रति किलो है। जबकि साल भर पहले 28 जून 2023 को चने की दाल का अधिकतम दाम 128, अरहर दाल एक उड़द एक सौ बावन, मूंग एक सौ पचास और मसूर दाल का दाम एक सौ पैंतीस रुपये प्रति किलो था। Bureau report, market times TV.